Hey guys, this is Shikha and welcome back to my YouTube channel shaivikchemistryclasses. So guys, आज का टॉपिक बहुत ही हटके होने वाला है और मुझे ऐसा लगता है कि आपको इस टॉपिक पे बात करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो वैसे तो आपने थंबनेल और टाइटल से पहचान लिया होगा कि आज मैं बात करने वाली हूँ the value of enjoyment in student life. देखो, मैं कितने सारे बच्चों से मिलती हूँ, इंटरेक्ट करती हूँ, बात करती हूँ, काफ़ी सारे बच्चे मेरे से पढ़ते भी हैं, ठीक है, जिनसे मैं पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन करती रहती हूँ हमेशा, और मैं उनकी प्रॉब्लम्स जानने की कोशिश करती हूँ कि एक स्टूडेंट को कितनी सारी दिक्कत हो सकती है, कितनी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, क्योंकि यही एक सही तरीका होता है एनालिसिस करने का, राइट। तो अभी मैंने ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व की कि यार जब भी बच्चे बात कर रहे हैं आजकल उनके माइंड में यही है कि उनको आईआईटी मिल जाए, या फिर नीट वालों के माइंड में है कि वो डॉक्टर बन जाए, ठीक है, हर पेरेंट्स के माइंड में है कि उनका बच्चे का कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाए, ठीक है, और हर बच्चे के माइंड में ये भी है कि उनको अच्छी से अच्छी जॉब मिल जाए। जिसमें मैं कहीं भी देखती हूँ उनकी बातों में कहीं पर ये नहीं होता कि मैं अब इस पल पे इंजॉय करना चाहता हूँ, वो कहीं खो गया है यार। आप ये देखो, जब हम लोग study करते थे या जब हम लोग अपने टाइम पर आज भी study कर रहे हैं, तो हम लोग यही कहते हैं कि अब हम जॉब कर रहे हैं बच्चों, लेकिन हम लोगों को ऐसा लगता है यार हमने वो लाइफ मिस कर दी गई। समझ रहे हो बात को, हमने वो लाइफ मिस कर दी। हम उस वक्त पे इतना ज़्यादा पढ़ रहे थे या इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा किताबी कीड़ा हो गए थे कि हमने वो फेज को ऐसे ही जाने दिया, हमने कुछ किया ही नहीं। आज हम जॉब कर रहे हैं, आज हमें छुट्टी नहीं मिलती एक दिन की भी, और हम सोचते हैं यार वो फेज भी हमने खो दिया और आज ये फेज भी ऐसे ही निकल रहा है। कुल मिलाकर के लाइफ की क्या हो गई, झंड हो गई है, ठीक है। तो अब क्या है, ये फेज आपके बीतते जाते हैं, ठीक है, टाइम आएगा, जैसे जैसे टाइम पास आएगा वैसे वैसे आपका भी ये फेज आएगा, आप भी वही चीजें मिस करने वाले हो जो हम लोग मिस करते हैं, ठीक है। हाँ, मैं मानती हूँ कि लाइफ में मेहनत करना बहुत ज़रूरी है, मैं मानती हूँ आईआईटी में सिलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है, मैं मानती हूँ आपका नीट में सिलेक्शन होना बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं मानती हूँ कि आपको जॉब मिलना बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं लगता कि आपने जो फेज देखना चाहिए, एक चाइल्डहुड आपको देखना चाहिए, वो आप कहीं गवा रहे हो उन सब चीज़ों को। आपको एक पता होगा शायद, मैंने Unacademy का एक लेक्चर लेते हुए मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि मैं पिछले काफ़ी थ्री इयर्स बैक की बात है, तीन साल पहले की बात है कि मैं एक ऐसी बच्ची को पढ़ाती थी जो सेवेंथ क्लास की थी और जो मुझसे इलेवेंथ क्लास का सिलेबस पढ़ने के लिए आती थी। आप ये सोचो, उस सेवेंथ क्लास की बच्ची जो है, जो मुझसे ट्यूशन पढ़ने के लिए आती थी, उसका बचपन कैसा गया होगा यार, कैसा गया होगा, क्योंकि उसने अभी से सेवेंथ क्लास से अपने आप को आईआईटी की प्रिपरेशन में लगा दिया। अब आप मुझे बताओ, सेवेंथ क्लास से जो बच्चा शाम को खेलने के लिए जाता था या फिर शाम को खेलने के लिए जाना चाहिए उसे, वो चाइल्डहुड तो उसने खो दिया ना यार। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि आपने वो फेज आप भी मिस कर रहे हो, क्योंकि ये ये टॉपिक कोई कवर नहीं कर रहा, मैं देख रही हूँ कोई टॉपिक कवर नहीं कर रहा है ये।
हम लोग बहुत सारी वीडियो बनाते हैं, पढ़ाई पे लॉन्ग टाइम तक फोकस कैसे करें, कंसंट्रेट कैसे करें, इस सब्जेक्ट को इस ट्रिक्स के साथ कैसे पढ़ें। हम बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पे बात करते हैं और डेली आप लोगों को कंटेंट अच्छे से अच्छा देने की कोशिश करते हैं। बट यार कोई इस मुद्दे पे बात क्यों नहीं करता है, मुझे नहीं समझ में आ रहा। तो चलिए आज इसी मुद्दे के बारे में बात करते हैं जो कि बहुत ज्यादा जरूरत है आज सभी लोगों को। Before start the session guys, channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को तो डेफिनेटली शेयर करना बनता है। तो एक स्टूडेंट फाइव फ्रेंड्स के साथ शेयर करे, व्हाट्सएप स्टेटस लगाओ, फेसबुक पे डालो, जरूर शेयर करना ये वाला सेशन, ठीक है। तो गाइस अब बात करती हूं मैं आपके इंजॉयमेंट फेज की, ठीक है। मैं आप लोगों को कहूंगी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पढ़ाई हमने की है तभी हम भी यहाँ तक पहुंचे हैं कि आप हम आप लोगों को टिप्स दे पा रहे हैं, हम लोग आप लोगों को बता पा रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो मैं उसी के नाते ही आपको बता रही हूँ बच्चों, जितना पढ़ाई ज़रूरी होता है ना उतना इंजॉयमेंट भी ज़रूरी होता है। देखो इंजॉयमेंट हर इंसान का वेरी कर सकता है, ठीक है। मेरे लिए खाली बैठना इंजॉयमेंट है, मेरे लिए किसी के लिए सॉन्ग सुनना ही इंजॉयमेंट हो सकता है, किसी के लिए सोना इंजॉयमेंट हो सकता है। तो इंजॉयमेंट अलग-अलग तरीके से होता है हर इंसान का। अब आप देखो कि आपको क्या चीज ज्यादा पसंद है, ठीक है। आप ऐसे मत करो कि किताबी कीड़ा बन जाओ, आप पूरा दिन पढ़ रहे हो, एटीन, अ, मतलब एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद एक बच्चा, मैं बात कर रही थी कल परसों एक बच्चे से, वो कह रहा है कि मैं sixteen hours in a day पढ़ रहा हूं। आप ये सोचो जो इलेवेंथ क्लास में सेवनटीन इयर्स का जो बच्चा होगा वो सेवनटीन इयर्स में अगर सिक्सटीन आवर्स पढ़ रहा है तो क्या उसकी लाइफ रही होगी, यहाँ पर कितना प्रेशर होगा, किसी को अंदाजा भी है? फिर हम पूछते हैं कि यार लोग डिप्रेशन में क्यों जा रहे हैं, हम लोग वीडियो बनाते हैं how to overcome the depression. हम ही तो रीजन है कि वो बच्चा डिप्रेशन में चला गया, क्योंकि हम ही कह रहे हैं उसको सोलह सोलह घंटा पढ़ने के लिए। लॉजिक है, लेकिन हम लोग ये नहीं बता रहे उसको कि एंजॉय करना भी इंपॉर्टेंट है। बच्चों हमेशा ध्यान रखें, अगर आप टाइम टेबल भी फॉलो कर रहे हो तो वन वीक उस टाइम टेबल को फॉलो करने के बाद प्लीज एक दिन का ब्रेक जरूर लगे लें, नहीं तो ये पता है ये प्रेशर कुकर की तरह बन जाएगा आपका और ये फट जाएगा एक दिन, ठीक है। फटने का मतलब पता है क्या है, एक दिन आप एग्जॉस्ट हो जाओगे इससे, ठीक है। आप ऐसे कहोगे यार नहीं है मेरा मन, मैं पक गया हूँ बुरी तरीके से, या पक गई हूँ बुरी तरीके से, ठीक है, अब मुझसे और नहीं हो रहा है, मैं बोर हो चुका हूँ या बोर हो चुकी हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। आप एक ऐसे, अ, कंडीशन के अंदर आकर के खड़े हो जाते हो। When I was in my twelfth, मैं भी फिफ्टीन टू सिक्सटीन आवर्स पढ़ती थी और आप लोगों को जैसे हम लोग बताते हैं कि हाफ एन आवर पढ़ने के बाद फाइव मिनट्स का गैप ले लिया करो, उस वक्त पे हमको कोई नहीं बताता था, तो हम लोग एट एट आवर्स कंटिन्यू एक टेबल पे बैठे रहते थे और पढ़ते रहते थे।
ठीक है, उस टाइम पर पता क्या हुआ था मेरे साथ, बेसिकली मैं अपनी स्टोरी आपको बताऊंगी। मेरे साथ ये हुआ था बच्चों कि मैं नाइन्थ और टेंथ में बहुत ज़्यादा पढ़ती थी, बहुत ज़्यादा, मतलब एक किताबी कीड़ा बन गई थी उस वक्त पे। और मैंने ये चीज़ रियलाइज़ की कि एक टाइम के बाद ना मैं उधर वहां पर फ्रस्ट्रेट हो गई थी बुरी तरीके से कि यार अब, अब नहीं होगा मुझसे और अब नहीं होगा, सब पढ़ लिया, बार बार पढ़ लिया, चार बार सिलेबस कर लिया, फाइव टाइम्स कर दिया, सिक्स टाइम्स कर लिया, और इसके बाद क्या हो जाओगे आप, एग्जॉस्ट हो जाओगे बुरी तरीके से। तो यार क्यों हुए एग्जॉस्ट? क्योंकि आपने इतना ज्यादा, देखो खाली बैठना भी किसी को ज्यादा पसंद नहीं आता, और अगर आप ऐसे कहते हो खाली बैठते हो, आप बहुत टाइम से खाली बैठ गया कुछ काम कर लूं, तो यार अगर आप इतना कंटिन्यू काम कर रहे हो तो आप कभी ये भी सोच लो कि एक छोटा सा ब्रेक ले लूं, ठीक है, क्योंकि जो ब्रेक होता है ना वही आपके माइंड को रिफ्रेश करता है, ठीक है। ब्रेक लेना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप टेन आवर्स पढ़ रहे हो और आपका आउटपुट सिर्फ टू आवर्स का है तो मुझे बताओ वह एट आवर्स आपने वेस्ट ही तो किए, इससे बेटर तो एक छोटा सा ब्रेक ले लेते। बहुत सारे बच्चे ऐसे कहते हैं मैम हमने तो मूवी नहीं देखी, वन ईयर हो गया हमें। तो बच्चों ब्रेक जब लेते हो तो आप ऐसा नहीं है कि आपको इन सब चीजों से दूर चले जाना है, आपको मोह माया त्याग देनी है, आपको सिर्फ किताबों में घुसना है, ऐसा मत करो यार बच्चों, ऐसा आप लोग बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाओगे किसी दिन पे। डोंट डू दिस, ठीक है। आप अपने साथ खेलो मत यार, ठीक है। आप अपना फ्यूचर बना रहे हो, आप अपने साथ खेलो मत, ठीक है। आप अपने आप को एक प्रॉपर टाइम भी दो, आपकी हेल्थ भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके माइंड का रिफ्रेशमेंट भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको उसको वैल्यू करो, ठीक है, कि उसको एक छोटे से ब्रेक की जरूरत है। यार एक सीधी सी बात है, मोबाइल की बैटरी खत्म हो जाती है, चार्ज करते हो ना उसे, ठीक है, क्यों बैटरी खत्म हो जाती है? ऐसा तो नहीं है फोन तो कभी जिंदगी में खराब ही नहीं होएगा लेने के बाद, ऐसा तो नहीं होता। कोई भी मशीन लेने के बाद कोई खराब ही नहीं हो सकती, ऐसा तो नहीं होता ना। ये भी, इसको भी रेस्ट चाहिए यार, इसको थोड़ा सा रेस्ट दो, ये मशीन नहीं है, ये मशीन भी नहीं है, इसको थोड़ा सा रेस्ट दो, इसको थोड़ा सा रिफ्रेश करो अपनी एक्टिविटीज से, थोड़ा सा इंजॉयमेंट से। आपका माइंड को आपने फ्री छोड़ा ही नहीं। अगर आपका माइंड फ्री हो, रिफ्रेश हो, आपको थोड़ा सा थोड़ा सा आउटिंग कर लिया करो, डांस कर लिया करो, डांस से बहुत ज़्यादा रिफ्रेश हो जाता है माइंड, सिंगिंग कर लिया करो, सॉफ्ट म्यूजिक सुन लिया करो, आप अपनी ऐसी एक्टिविटीज करो। कई लोगों को ड्राइंग, पेंटिंग ये सब पसंद होता है, उस चीज को बोलते हैं कि आपका माइंड जो है वो अलग रूट पे चला गया, अभी वो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट नहीं होगा, बल्कि वो उस उस ब्रेक के बाद एक सही ट्रैक पर आ जाएगा। इसलिए आप बात को समझना थोड़ा सा और इंजॉय जरूर करो अपनी लाइफ में, ऐसे किताबों के अंदर मत घुसे रहो। देखो क्या होता है बेसिकली, होता ये है कि जब भी हम बुक्स में पढ़ते हैं, मान लो फाइव टू सिक्स आवर्स पढ़ लिए हम, ठीक है, हमारा स्टूडेंट का जो मन होता है ना वो कभी एक सेटिस्फेक्शन की तरफ नहीं चलता।
जो एक स्टूडेंट जो एक टारगेट बनाता है ना सुबह और रात तक, अगर वो टारगेट पूरा भी हो जाता है वो तब भी सेटिस्फाई नहीं होगा, ठीक है। तो अगर आप सेटिस्फाई हो रहे हो तो ये गलत बात है, ठीक है। आपके मन में सेटिस्फेक्शन होना भी नहीं चाहिए, बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, थोड़ा बहुत होना चाहिए, चलो आज मैंने इतना सब तो किया। लेकिन जब आप सेटिस्फाई हो जाओगे पूरी तरीके से कि आज तो मैंने उखाड़ दिया सब कुछ दुनिया में, आज तो जो भी मैंने था कर दिया, तो आप अगले दिन से ओवर कॉन्फिडेंट में आ जाते हो। इसलिए थोड़ा बहुत चलता है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं चलता है भाई, बहुत ज्यादा नहीं। आप अपने आप को रिवॉर्ड भी करो, आप अपने आप को हर तरीके से, आ, हर तरीके से अपने आप को सपोर्ट करो, कॉपरेट करो, आप अपने आप को अंडर एस्टिमेट मत करो। लेकिन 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 आप अपने आप को अंदर से खराब भी मत करो, अपनी हेल्थ के साथ मत खेलो, अपने अपने इस फेज को ऐसे मत जाने दो। आपका ये फेज वापस नहीं आएगा बच्चों, मैं बता रही हूँ। हम लोग इस फेज से निकल चुके हैं, अभी हम जॉब कर रहे हैं, जॉब करते हुए हम सोच रहे हैं काश उस वक्त पे हमने थोड़ा एंजॉय कर लिया होता, हम तो इसी फेज का इंतजार कर रहे थे जब हमारी जॉब लगेगी तो हम एंजॉय करेंगे, अब हम अभी एंजॉय नहीं कर पा रहे, ठीक है। अब हम पछता रहे हैं कि क्या उस फेज पे वो हम सब चीजें कर लेते। तो आप मस्ती भी अपनी जगह है, पढ़ाई अपनी जगह है। आपकी पढ़ाई का जो टाइम है जो आपने फिक्स किया हुआ है, ten hours, twelve hours, three, thirteen hours, जो भी टाइम है आपका, ठीक है, उसमें थोड़ा सा टाइम यार, हाफ एन आवर ही सही, उसमें रिफ्रेशमेंट का भी रखो ना, इंजॉयमेंट का भी रखो ना उसमें। और जितना भी टाइम टेबल आप बना रहे हो, जितनी भी शेड्यूल्ड आपने किए हुए अपने टाइम टेबल, अपनी चीज़ें अपने शेड्यूल्ड की हुई हैं, उसमें से एक दिन का ब्रेक लेकर के अपने माइंड को रिफ्रेश करो प्लीज़, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, और ये फेज़ इसी तरीके से निकलता जाएगा और हम इस तरीके से कहते रहेंगे यार हमने तो लाइफ में कुछ किया ही नहीं, हमने तो लाइफ में कुछ किया ही नहीं। इसलिए पढ़ाई अपनी जगह है, सभी चीज़ें अपनी जगह है, आपकी थिंकिंग बिल्कुल सही है। अगर आप ऐसा सब सोच रहे हो कि मेरे को जॉब लगना है, अब मुझे आईआईटी जाना है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। I agree and I appreciate कि आप ये सब चीज़ें सोच रहे हो इतनी कम उम्र में होके, आपको सब चीज़ें पता है कि आपके लिए अच्छा क्या है, आपके लिए बुरा क्या है, आपको गाइडेंस मिले या नहीं मिले, स्टिल आप अपने लिए अच्छा ही सोच रहे हो, आपकी डायरेक्शन बिल्कुल सही है। लेकिन यार उस सब चीज़ों में ये सब चीज़ों को खो मत देना, ठीक है। लाइफ जो है वो एक ही बार मिलती है और उस चीज़ को अच्छे से समझने की कोशिश करना। जितना ज़्यादा आप अपने माइंड को रिफ्रेश करोगे ना, हर हफ्ते एक ब्रेक लोगे, छोटा ब्रेक लो, ज़्यादा लंबा नहीं, मान लो हाफ डे का ब्रेक ले लिया, ठीक है, मान लो मैं थ्री टू फोर आवर्स आज थोड़ा सा रिलैक्स करना चाहता हूँ और उसके बाद मैं एक अफेक्टिव study करूँगा।
ऐसे करके ब्रेक लो, ठीक है। ऐसे नहीं कि चार पाँच दिन लगे हुए हैं, मैडम ने कहा था ब्रेक ले लो तो पाँच दिन लगे हुए हैं, एक दिन पढ़ लिया, ऐसा नहीं कहा मैंने। मैंने कहा उन सारे टाइम के अंदर एक छोटा सा ब्रेक भी बनता है, ठीक है, ताकि ये चीज़ रिफ्रेश होकर के फिर अफेक्टिवली काम कर पाए। तो ये चीज़ आपको ज़रूर करनी चाहिए और अगर आप ये कर नहीं रहे हो तो प्लीज़ इसको फॉलो अप करो और जो आपको लगता है ये चीज़ फॉलो अप नहीं कर रहा है उसके साथ ये वीडियो शेयर करो, शायद वो इस बात को समझे और शायद इस बात की कीमत को समझे कि जो, ठीक है, जो चीज़ें हम लोग फेस कर रहे हैं वो आप सब लोग ना करो। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, मुझे लगा इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए, तो मैंने इस वीडियो के थ्रू आप तक अपना मैसेज पहुंचाया है जो मैं अपने ब्रदर को भी बोलती हूँ और ये सब चीज़ें मैं आपको भी बोल रही हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। अपना टॉपिक नीचे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा। बहुत बहुत जल्द आपसे दूसरी वीडियो में मिलूंगी एक बहुत सा अच्छा टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए tata, bye bye, thank you.